Hello everyone, welcome to Navneet IAS Academy. So हम यहाँ पे क्लास सिक्स की हिस्ट्री का comprehensive कोर्स जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं। सो, uh, इस बुक का नेम है आवर पास्ट पार्ट वन, जो कि एनसीईआरटी की बुक है। इसे हमने यहाँ पे स्टार्ट किया था। सो अराउंड सिक्स चैप्टर्स जो हैं वो हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। So in our previous video we had started the chapter number seven. So जिसमें हमने बात की थी about the new questions and the ideas. तो हम देखते हैं कि अराउंड 2500 इयर्स एगो हमारी सोसाइटी में क्या चेंजेस आ रहे थे, उसकी वजह से जो है लोगों के माइंड में या फिर जो थिंकर्स थे उनके माइंड में जो है न्यू क्वेश्चंस जो है वो यहाँ पे अराइज हो रहे थे कि हमारी सोसाइटी जो है वो क्यों चेंज हो रही है, राइट राइट? या फिर जो कई थिंकर्स थे वो ये भी जानना चाहते थे कि एक्चुअल में जो हमारी डेथ है या फिर जो हमारी डेथ हो जाती है, जो हम हमारी लाइफ ख़त्म हो जाती है, तो लाइफ के बाद में भी जो है क्या कोई लाइफ है, राइट राइट? तो इस तरह के जो है क्वेश्चंस के बारे में जो है आंसर फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे लोग। तो यहाँ पे नए और भी आइडियाज़ जो है वो इमर्ज हो रहे थे, नए रिलीजन जो है वो यहाँ पे इमर्ज हो रहे थे, जिसमें हमने जो है बुद्धिज़्म के बारे में बात की थी एंड बुद्धिज़्म के जो है आइडियाज़ क्या रहते हैं, क्या प्रिंसिपल्स रहते हैं, उनके बारे में भी जो है हमने यहाँ पे बात की थी अपनी प्रीवियस वीडियो में। सो, अगर आपको जो है बुद्धिज़्म के बारे में पढ़ना है तो that is the most important topic from the exam point of view, तो आप जो है मेरी प्रीवियस वीडियो को जो है देख सकते हो, राइट। देन उसके बाद में we had discuss about the Upanishads. Upanishads के मीनिंग क्या होते हैं एंड इसमें जो है क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं एंड उपनिषद्स जो है हमें क्या बताते हैं, तो इनके बारे में भी जो है हमने देखा था अपनी प्रीवियस वीडियो में, राइट। तो इसी चैप्टर को हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो कुछ और भी चीज़ें जो है यहाँ पे देखेंगे और भी कई चेंजेस जो है यहाँ पे रिलीजियस वेज में आते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। So in this particular video we are going to discuss about the Jainism as well, right. So this is the Telegram channel link. आप जो है इस चैनल uh, को फॉलो कर सकते हो, Telegram Channel को, एंड इस पे जो है आपको डेली पीडीएफ जो है राइट वो मिलती रहेगी। जो डेली क्लासेस यहाँ पे uh, आपको अपलोड की जाती हैं उनकी पीडीएफ आपको मिलेगी, या फिर कोई भी अपडेशन है फ्यूचर कोर्सेज के रिगार्डिंग या फिर कुछ भी किसी भी एग्जाम के रिगार्डिंग, तो वो भी आपको जो है वहाँ पे मिलती ही रहेगी। Okay, So uh, this is about me. I am a founder of Navneet IAS Academy and I had more than of three years of experience in UPSC coaching and I had already cleared the UPSC CSE mains, and in my education qualification I have done MPhil and MSc in the computer science field, and I'm also a university merit scholar in mathematics and I'm also passionate about teaching.
So now let's discuss about the Jainism. तो एक तरफ यहाँ पे जो है बुद्धिज्म वो अराइज हुआ था, राइट, नए आइडियाज जो हैं वो यहाँ पे अराइज हुए थे अराउंड 2500 इयर्स एगो ही हम यहाँ पे बात करें तो एक और चेंजेस यहाँ पे आते हैं कि एक नए आइडियाज यहाँ पे वो थे Jainism के, राइट। तो इसमें क्या रहता है कि जो लास्ट एंड 24 तीर्थंकर्स थे जैन्स के, ऐसा माना जाता है कि वर्धमान महावीर, राइट, जो कि 24 तीर्थंकर माने जाते हैं, उनसे पहले अराउंड जो है 23 तीर्थंकर्स हो चुके हैं, जिनके बारे में जो है ज़्यादा लोगों को नहीं पता है। सो 24 तीर्थंकर थे यहाँ पे वर्धमान महावीर जो हैं, जो कि सबसे फेमस थे, राइट, एंड, एंड इन्हें जो बोला जाता है ये लास्ट तीर्थंकर भी थे। तो इन्होंने क्या किया था, he also spread his message around this time. उन्होंने जो है अपने मैसेजेस इस टाइम जो है काफ़ी स्प्रेड किए थे, that is around 2500 years ago. तो अगर उनकी बैकग्राउंड की बात करें तो वो जो है क्षत्रिय प्रिंस थे, काफ़ी अच्छी जो है बैकग्राउंड थी उनकी, हम्बल बैकग्राउंड से वो बिलोंग करते थे। लिच्छाविस के क्षत्रिय प्रिंस थे वो। एंड लिच्छाविस कौन थे, ये भी एक ग्रुप था एंड वो जो वाजी संघ के बारे में हमने जो है पढ़ा था चैप्टर नंबर 6 में, तो उसी से ही जो है ये बिलोंग करते थे। तो जब ये, अ, 30 की एज में थे तो इन्होंने अपने घर को छोड़ दिया था एंड जो है ये फॉरेस्ट में रहने के लिए चले जाते हैं। तो फॉरेस्ट में जो है अराउंड 12 साल ये रहे थे, वहाँ पे काफ़ी हार्ड एंड, अ, लोनली लाइफ जो है वो इन्होंने स्पेंड की थी। एंड 12 साल के बाद में जो है इन्हें इनलाइटनमेंट मिली थी। मीन जिन क्वेश्चंस के जो है ये आंसर फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे तो उन्हें जो है ढूंढते हुए इन्हें 12 साल लग गए थे। तो उसके बाद में जो है इन्होंने काफ़ी सिंपल डॉक्ट्रिन्स या फिर जो प्रिंसिपल होते हैं वो टीच किए थे। इनके according men and women who wish to know the truth must leave their homes. तो इनके अकॉर्डिंग जो है इनका सबसे पहला आइडिया यही है, जो अपनी लाइफ के बारे में ट्रुथ को फाइंड करना चाहता है उसे जो है अपने घर को छोड़ना ही होगा, मैन एंड वुमेन चाहे कोई भी हो। एंड उन्हें जो है काफ़ी जो स्ट्रिक्ट रूल्स होते हैं, अ, वो फॉलो करने होंगे। पहला तो है अहिंसा, किसी के साथ जो है कोई हिंसा यहाँ पे नहीं करनी है, नॉन वायलेंस को अपनाना है, which means not hurting और killing the living beings, uh, all beings, right. चाहे यहाँ पे जानवर हो, कोई छोटा, सो, छोटा सा यहाँ पे कीड़ा मकोड़ा ही हो, राइट, किसी को भी यहाँ पे नहीं मारना है, right. And to all the things life is dear. तो इनके अकॉर्डिंग ऐसा माना जाता था कि हर पर्सन जो है, हर चीज़ जो है उनके लिए जो लाइफ है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, तो हमें किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाना है। एंड ऑर्डिनरी पीपल जो हैं, राइट, वो इनकी टीचिंग्स को जो है काफ़ी अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भी जो है प्राकृत लैंग्वेज का यूज़ किया था, जिसके बारे में मैंने आपको बुद्धिज़्म में भी बताया था।
कि उन्होंने भी जो है प्राकृत लैंग्वेज का ही यूज़ किया था अपनी टीचिंग्स देने के लिए। प्राकृत लैंग्वेज जो कि कॉमन लोगों के द्वारा बोली जाती थी, right. And there were several forms of the Prakrit. अब प्राकृत जो है उसकी भी कई फॉर्म्स थी जो कि डिफरेंट कंट्रीज़ में यहाँ पे अलग-अलग थोड़ी सी चेंजेस आते हैं। जैसे जैसे आप कोई भी एरिया को क्रॉस करोगे तो जो लैंग्वेज में जो है ऑलवेज चेंजेस आते ही रहते हैं। तो प्राकृत की भी जो है यहाँ पे कई सारी फॉर्म्स जो है वो बोली यहाँ पे बोली जाती थी। ओके, एंड फॉर एग्जांपल जो प्राकृत यहाँ पे मगध में बोली जाती थी, हमने जो है यहाँ पे पढ़ा था इसके बारे में, मगध के बारे में भी चैप्टर नंबर सिक्स में। तो वहाँ पे जो प्राकृत बोली जाती थी उसे जो है मगधी बोला जाता था। तो हर एरिया में जो है नेम चेंज हो जाते हैं इस लैंग्वेज के, राइट। सो uh, जो महावीर के फॉलोअर्स हैं जिन्हें जो है जैन्स बोला जाता है। So this thing is also important from the exam point of view कि जो महावीर के फॉलोअर्स हैं they are known as the Jains and उन्हें जो है काफ़ी सिंपल लाइफ स्पेंड करनी होगी एंड जो है फूड के लिए बेग करना होगा। एक भिक्षुस की जो लाइफ होती है, एक भिखारी की जो लाइफ होती है, बैगर की लाइफ होती है, वो इन्हें जो है स्पेंड करनी है। सिंपल लाइफ जो है वो इन्हें स्पेंड करनी है। तो जैन कौन होते हैं? जैन वो पर्सन होते हैं जिन्होंने अपनी सारी इच्छाओं को ख़त्म कर दिया है, राइट। जिन्होंने ये कंकरर जो होते हैं, जिन्होंने अपनी सारी जो इच्छाएं हैं वो ख़त्म कर ली हैं, तो इनके जो फॉलोअर्स हैं उन्हें जैन्स बोला जाता है। तो ऐसा बोला गया है महावीर के द्वारा कि इनके जो फॉलोअर्स हैं उन्हें काफ़ी ज़्यादा ऑनेस्ट होना होगा and they were specially asked not to steal, कि आपको को जो है यहाँ पे चोरी नहीं करनी है, कैलिबेसी जो है वो इन्हें ऑब्जर्व करनी है, मीन मैरिज नहीं करनी है। And man had to give everything, कि जो मैन है उन्हें हर एक चीज़ जो है यहाँ पे छोड़नी है, even they can't wear the clothes, right. अपने जो क्लोथ्स है वो भी वो नहीं पहन सकते हैं, राइट। एंड इसी की वजह से इनके जो हम देख सकते हैं कि जो रूल्स थे, राइट, तो वो काफ़ी ज़्यादा जो है हार्ड एंड फास्ट थे। तो कई लोगों को जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट रखते हैं इतने ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स को फॉलो करना मैन एंड वुमेन दोनों के लिए। सो नेवरदलेस फिर भी जो है थाउजेंड जो थे उन्होंने थाउजेंड जो लोग थे उन्होंने अपने घरों को छोड़ दिया था to learn and teach this new way of life. इस नए तरीके को समझने के लिए कई सारे जो लोग हैं उनके फॉलोअर बनते हैं। सो, बट कई ऐसे भी लोग थे जो कि पीछे ही रहते हैं, बट इन लोगों को वो सपोर्ट करते हैं जो लोग मॉन्क्स बने थे या फिर नन्स बने थे, एंड then उन उन्हें जो है ये फूड भी प्रोवाइड करते हैं जो लोग जेंट्स नहीं बनते हैं, जो इनके फॉलोअर नहीं बनते हैं। क्योंकि कुछ ऐसे भी लोग थे जो कि इतने ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल्स को जो है वो फॉलो नहीं कर सकते थे अपनी लाइफ के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि Jainism जो है एक, एक तरह से ट्रेडर्स के द्वारा भी जो है Jainism को सपोर्ट किया गया था, बट जो ट्रेडर्स हैं वो इन रूल्स को फॉलो नहीं कर सकते थे। एंड दूसरी तरफ यहाँ पे जो फार्मर्स हैं उन्हें भी जब कोई भी क्रॉप्स को प्रोटेक्ट करना है तो इंसेक्ट से जो है अपनी क्रॉप को बचाना होता है। तो अपनी क्रॉप को वो किस तरह से बचा सकते हैं? उन इंसेक्ट्स को मार के ही वो बचा सकते हैं। But according to the Jainism हमें जो है किसी भी लिविंग बीइंग को मारना नहीं है। तो फार्मर्स जो है उनके लिए भी जो है इन रूल्स को फॉलो करना काफी ज्यादा डिफिकल्ट था। So over hundred of years Jainism जो है अराउंड हंड्रेड साल के बीच में ही, राइट, हंड्रेड ईयर्स के बीच में ही जो Jainism है वो नॉर्थ इंडिया के डिफरेंट पार्ट्स में जो है वो फैल जाता है। गुजरात, तमिलनाडु एंड इवन कर्नाटक में भी जो है ये पहुँच जाता है। तो महावीर की जो टीचिंग्स हैं, उनके जो फॉलोअर्स हैं, उन्होंने जो है लॉर्ड महावीर की टीचिंग्स को जो है ओरली ही ट्रांसमिट किया था। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है कि अगर पच्चीस सौ साल पहले महावीर की जो Jainism है, राइट, Jainism यहाँ पे स्टार्ट तो हुआ था, अलग-अलग एरियाज में जो है ये फैल भी चुका था, बट इसकी जो है कोई रिटन फॉर्म नहीं थी इनकी टीचिंग्स की। महावीर की जो टीचिंग्स है इनकी कोई भी रिटन फॉर्म नहीं थी अराउंड twenty five hundred years ago. तो इन्हें जो है ओरली ही स्प्रेड किया गया था, राइट। सो इन्हें जो है बाद में काफ़ी समय के बाद में जो है रिटन फॉर्म में जो है लिखा गया था एंड अराउंड पंद्रह सौ साल पहले ही जो है इन्हें रिटन फॉर्म में जो है वो रखा गया था। इन्हें जो है जस्ट कंपाइल किया गया था अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स अगो, राइट। तो यहाँ पे भी जो है आपको कंपाइलेशन के बीच में एंड कॉम्पोजिशन के बीच में जो डिफरेंस को समझना होगा, राइट। तो ये जो है it is it is presently available at a place जिसे जो है हम वल्लभी बोलते हैं गुजरात में, तो ये वहाँ पे अवेलेबल हैं। इनकी जो भी टीचिंग्स है वो रिटन फॉर्म में वहाँ पे अवेलेबल है। Okay, so now we are going to discuss about the Sangh, right. संघ एक और इम्पोर्टेंट चीज जो है जो कि फॉलोअर्स थे यहाँ पे Jainism के, उनके द्वारा स्टार्ट की गई थी। क्या था यहाँ पे? बोधि महावीर एंड जो बुद्धा है, ये दोनों ही फील करते हैं डेट ओनली दोज जिन्हें जो अपने घर को छोड़ देते हैं वो ही ट्रू नॉलेज को गेन कर सकते हैं। दोनों के द्वारा ही बोथ महावीर एंड बुद्धिज्म जो है वो यही फील करते हैं कि जो लोग अपने घर को छोड़ देंगे वो ट्रू नॉलेज को गेन कर सकते हैं। And they arrange for them to stay together in the Sangh. तो ऐसा बोला गया है कि इनके द्वारा कि इन लोगों को जो है संघ में रहना होगा, इकट्ठे रहना होगा, एक एसोसिएशन बना के जो है रहना होगा जिन लोगों ने अपने घर को छोड़ दिया है। ओके, तो ये जो है बुद्धिस्ट संघ जो थे या फिर जो Jainism के जो संघ थे, इनके लिए कुछ रूल्स भी यहाँ पे बनाए गए थे, इन्हें जो है राइट डाउन भी किया गया है। तो बुद्धिस्ट संघ के जो रूल्स हैं उन्हें कौन सी बुक में जो है राइट डाउन किया गया है, उस बुक को जो है विनय पिटक बोला जाता है। So this line is very much important, right. ये क्वेश्चन जो है यूपीएससी प्रीलिम्स में, स्टेट प्रीलिम्स में या फिर कोई भी गवर्नमेंट का एग्जाम हो उसमें पूछा ही जाता है। तो विनय पिटक में जो है हमें किस चीज़ की इंफॉर्मेशन मिलती है? विनय पिटक जो है ये एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है एंड इसमें हमें जो है बुद्धिस्ट संघ के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो यहाँ पे जो है लिखे गए हैं विनय पिटक में। ओके, So from this we know that there were separate branches for men and women. तो विनय पिटक को पढ़ के ही हमें पता चला है कि मेन एंड वुमेन के लिए जो है सेपरेट ब्रांचेस भी बनाई हुई हैं। हर मैन जो है वो संघ को ज्वाइन कर सकता है, कोई भी मैन जो है वो संघ को ज्वाइन कर सकता है। एंड हाउएवर जो चिल्ड्रन हैं उन्हें जो है अपने पेरेंट्स की परमिशन लेनी होगी अगर जो है उसे संघ को ज्वाइन करना है। स्लेव्स जो है उन्हें अपने मास्टर्स की परमिशन लेनी होगी अगर उन्हें संघ को ज्वाइन करना है। And those who work for the king, जो यहाँ पे राजा के लिए काम करते हैं उन्हें जो है राजा की यहाँ पे, अ, परमिशन लेनी होगी। एंड जो वुमेन है, अगर वुमेन जो है संघ को ज्वाइन कर, करना चाहती हैं तो उन्हें जो है अपने हस्बैंड की परमिशन जो है वो लेनी होगी। एंड मैन एंड वुमेन जो संघ को ज्वाइन करेंगे उन्हें तो ऑब्वियसली काफ़ी सिंपल लाइफ जो है वो व्यतीत करनी है। एंड मोस्टली टाइम वो मेडिटेट करेंगे एंड, uh, सिटीज़ एंड विलेजेस में जाएँगे, वहाँ पे फूड के लिए वो बेग करेंगे ड्यूरिंग द फिक्स्ड आवर्स। तो बेगिंग के लिए भी इनके जो आवर्स हैं वो फिक्स किए गए हैं and that is why they were known as the bhikkhus, right. जो यहाँ पे एक तरह से संघ को ज्वाइन कर लेते हैं या फिर जो Jainism के फॉलोअर बनते हैं उन्हें क्या बोला जाता है, भिक्षुस बोला जाता है। भिक्षुस जो है ये प्राकृत वर्ड है फॉर द रिनाउंसर और द बेगर, या फिर जो, अ, वुमेन है उन्हें भिक्षुनिस बोला जाता है। एंड ये क्या करते हैं, अलग-अलग जगह पे जाते हैं, वहाँ पे जाके जो है ये बेगिंग करते हैं, दूसरों को ये टीच भी करते हैं। यानी बुद्धिज्म एंड Jainism की, अ, जो भी, अ, टीचिंग्स है वो लोगों तक पहुंचाते भी हैं, एक दूसरे की ये हेल्प भी करते हैं। And even they also held the meetings, वो मीटिंग्स भी करते हैं। एंड या फिर संघ में कोई भी अगर लड़ाई झगड़ा किसी का हो गया है तो उसे भी ये सेटल डाउन करते हैं। तो Brahmins, Kshatriyas, merchants, labourers, barbers, courtesans and slaves, इन सभी लोगों ने जो है यहाँ पे, अ, संघ को ज्वाइन किया था। And many of them wrote down the teachings of the Buddha. तो इनमें से कई ऐसे लोग भी थे जिन्होंने लॉर्ड बुद्धा की टीचिंग्स को जो है राइट डाउन भी किया था। And some of them also compose beautiful poems and describing their life in the Sangha. तो यहाँ पे ब्यूटीफुल पोएम्स को भी इन्होंने कंपोज किया था एंड उनकी जो संघ में लाइफ है उसे भी जो है डिस्क्राइब किया था, right. So after that we are going to discuss about the monasteries. अब जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि इनके जो फॉलोअर्स होते थे या फिर जो ये जो एसोसिएशंस को ज्वाइन कर लेते थे, जिनका इनके फॉलोअर्स का एक संघ यहाँ पे बनाया जाता था, तो ये कहाँ पे रहते थे? ये जो है फॉरेस्ट में ही रहा करते थे, ये जंगलों में ही रहा करते थे। बट अब जब कभी भी जब मौसम चेंज होता था, अगर विंटर्स की बात करें, विंटर्स के अलावा अगर हम यहाँ पे रेनी सीजन की बात करें, तो ये लोग कहाँ पे रहा करते थे? तो इनके लिए रहने के लिए तो कोई जगह नहीं हुआ करती थी। तो अब जो है, अ, जिन लोगों ने, अ, इन संघ को ज्वाइन नहीं किया था, जैसे कि ट्रेडर्स हो गए या फिर जो फार्मर्स हो गए।
वो लोग क्या करते हैं, जो इनकी टीचिंग्स में विश्वास तो करते थे बट उनके लिए इन संघ को ज्वाइन करना मुश्किल था, बट वो इन लोगों को सपोर्ट ज़रूर करते रहते हैं। तो उन्होंने क्या किया था कि मोनेस्ट्रीज इनके लिए बना दी थी, इनके लिए रहने के लिए जो जगह है वो यहाँ पे बना दी थी, क्योंकि हम देखते हैं कि मोस्टली जो जैन एंड बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं वो प्लेस टू प्लेस जो है वो घूमते ही रहते हैं, right, throughout the year, and वो जो है लोगों को टीच करते रहते हैं। सो ओनली टाइम जब वो एक जगह पे रहेंगे वो कौन सा टाइम होता है, ड्यूरिंग द रेनी सीजन, क्योंकि रेनी सीजन में ट्रेवल करना मुश्किल होता है। सो देन उनके जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने इनके लिए टेम्परेरी शेल्टर्स बना दिए थे गार्डन्स में या फिर नेचुरल केव्स में। यहाँ पे हिली एरियाज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे नेचुरल केव्स में इनके लिए टेम्परेरी शेल्टर्स बना दिए थे। So as time went on, कई सपोर्टर्स जो थे यहाँ पे मॉन्क्स एंड नन्स के, and they themselves felt the need for more permanent shelters. तो अब कुछ सपोर्टर्स जो है वो ये फील करते हैं कि इनके लिए परमानेंट शेल्टर्स की भी ज़रूरत है। सो, इसी की वजह से मोनेस्ट्रीज बनाई गई थी, जिन्हें हम परमानेंट शेल्टर बोल सकते हैं। इन मोनेस्ट्रीज को क्या बोला जाता है, इन्हें जो है विहारास बोला जाता है। ओके, सो ये क्वेश्चन भी जो है यूपीएससी प्रीलिम्स में काफी बार क्वेश्चन जो है ये पूछा गया है कि विहारास क्या होते हैं। तो यहाँ पे मॉन्क्स जो हैं, मॉन्क्स के रेजिडेंट्स का जो प्लेस होता है उसे जो है विहारा बोला जाता है, राइट। सो जो अर्लीस्ट विहारा थे उन्हें जो है लकड़ी के साथ बनाया गया था एंड बाद में जो है ब्रिक्स के साथ भी इसे बनाया गया था। So some were even in caves that were dug out in the hills. तो कुछ जो विहारास थे वो केव्स में भी बनाए गए थे, जिसे परमानेंट शेल्टर ही हम बोल सकते हैं। स्पेशली वेस्टर्न इंडिया में हमें कई सारे ऐसे शेल्टर्स मिले हैं, ऐसे कई सारे विहारास मिले हैं जो कि केव्स में बनाए गए हैं। Okay, So very often the land on which the vihara was built was donated by the rich merchants or the landowner. Obviously जो रिच मर्चेंट्स हुआ करते थे, लैंड ओनर हुआ करते थे, उनके द्वारा ही विहारास बनाने के लिए जो लैंड थी वो डोनेट की जाती थी। एंड जो लोकल पीपल थे वो फूड के साथ आते थे, क्लोथिंग या फिर मेडिसिन जो होती हैं वो प्रोवाइड करवाते थे मॉन्क्स एंड नन्स को। एंड इन रिटर्न इसके बदले में जो मॉन्क्स एंड नन है वो इन लोगों को टीच किया करते थे, प्रीचिंग्स दिया करते थे। And over the century Buddhism जो है वो पूरे सब कॉन्टिनेंट के कई पार्ट्स में जो है वो फैल जाता है एंड उसके बाहर इवन जो है श्रीलंका में भी जो है ये फैल जाता है। तो वहाँ पे भी इसके जो है कई सारे हम बोल सकते हैं फॉलोअर्स हैं अभी भी बुद्धिज्म के। तो ये तो बात हुई यहाँ पे बुद्धिज्म एंड Jainism की, क्योंकि हम देख रहे थे कि 2500 इयर्स एगो नए क्वेश्चंस, नए आइडियाज जो है वो अराइज हो रहे थे, लोग कई चीज़ों की जो है आंसर फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे। तो दूसरी तरफ यहाँ पे जो है हिंदुइज्म में भी कुछ चेंजेस आ रहे थे। एक नया सिस्टम जो है आश्रम्स का वो यहाँ पे स्टार्ट होता है। So around the time when Jainism and Buddhism जो है वो पॉपुलर हो रहे थे, तो ब्राह्मण्स जो थे उन्होंने एक नया सिस्टम जो है वो स्टार्ट किया था, जिसे हम जो है आश्रम का सिस्टम बोलते हैं।
तो यहाँ पे इसके नेम से आ, हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शायद आश्रम जो है कोई रहने के लिए प्लेस यहाँ पे बनाई गई है, यहाँ पे लोग रहते हैं एंड मेडिटेट करते हैं, बट इसका मीनिंग कुछ और है। यहाँ पे मेन जो स्टेजेस होती हैं, एक पर्सन है उसकी जो लाइफ की जो स्टेजेस होती हैं उन्हें जो है ये क्या बोलते हैं, उन्हें जो है ये आश्रम बोलते हैं। तो ब्राह्मण्स ने जो है क्या किया था कि जो एक पर्सन है उसकी लाइफ को जो है फोर स्टेजेस में डिवाइड कर दिया था। तो पहला क्या होता है, हर पर्सन की लाइफ में सबसे पहली स्टेज आती है ब्रह्मचार्य की। ब्रह्मचार्य जो है जिसे हम गृहस्थ जीवन भी बोलते हैं, तो इसमें क्या होता है, सॉरी गृहस्थ जीवन नहीं बोलते, इसे ब्रह्मचार्य ही बोला जाता है। तो ब्राह्मण, क्षत्रिय एंड जो वैश्य मैन होते हैं, they are expected to lead a simple life. तो यहाँ पे ब्राह्मण, क्षत्रिय एंड जो वैश्य हैं, राइट, यहाँ पे भी वर्णास आ गए। जो ऊपर वाले तीन वर्णास है वो ही इन फोर स्टेजेस को यूज कर सकते हैं। उन्हीं के लिए जो है ये डिफाइन की गई थी ये जो फोर स्टेजेस थी। तो ब्राह्मण, क्षत्रिय एंड जो वैश्य हैं उन्हें जो है काफ़ी सिंपल लाइफ स्पेंड करनी है, वेदास को स्टडी करना है अपनी लाइफ के जो अर्ली ईयर्स होते हैं, तो उसे जो है ब्रह्मचार्य बोला जाता है, या फिर हम बोल सकते हैं ये एक स्टूडेंट लाइफ भी होती है, राइट। सो जो नेक्स्ट स्टेज आ जाती है वो होती है गृहस्थ जीवन, राइट। गृहस्थ जीवन मीन जो मैरिड लाइफ यहाँ पे आ जाती है। So they had to marry and live as a house holder. तो उसके बाद में इन्हें जो है अब यहाँ पे शादी करनी है एंड जो हाउस होल्ड के जितने भी काम होते हैं वो इन्हें पूरे करने हैं। Then उसके बाद में ये वनप्रस्थ जीवन जो है वो व्यतीत करेंगे, मीन्स सब कुछ छोड़ के उन्हें फॉरेस्ट में रहना है एंड यहाँ पे इन्हें जो है मेडिटेट करना है। And finally at the end जो है इन्हें कौन सा जो है संन्यास ले लेना है। संन्यास क्या क्या होता है यहाँ पे, that they had to give up everything, हर एक चीज को जो है इन्हें गिव अप करना है। So the system of ashrams allowed men to spend some part of their lives in the meditation. तो इस सिस्टम की वजह से, आश्रम के सिस्टम की वजह से जो मैन है उसे जो है अपनी जो लाइफ का एक पार्ट है वो मेडिटेशन में स्पेंड करना ही है। एंड जनरली ऑब्वियसली यहाँ पे जो वुमेन थी they were not allowed to study the Vedas and they had to follow the ashrams chosen by their husbands, right. तो उन्हें जो है वो आश्रम, वो स्टेज यहाँ पे लाइफ की स्पेंड करनी है जो उनके हस्बैंड्स उन्हें बोलेंगे, राइट। तो अराउंड 2500 इयर्स एगो भी यहाँ पे जो वुमेन थी उन्हें जो वेदास पढ़ने के वो अलाउ नहीं किया गया था। ओके, सो एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है उसमें जो है एक चीज़ लिखी गई है, काफ़ी इम्पॉर्टेंट है एंड काफ़ी अच्छी चीज़ जो है वो है, just as the waters of rivers lose their names and separateness when they flow into the mighty ocean. जैसे कि ये बोलते हैं कि जो रिवर का पानी है, राइट, जब एक रिवर बह रही होती है तो उस रिवर का कोई नेम होता है, ओके, गंगा, यमुना, कावेरी जैसे हम नेम दे सकते हैं।
तो जब वो एक बड़े ओशन में जाके जो है वो गिर जाती है, राइट, तो उसका ये जो नेम होता है वो उस ओशन में जाके जो है वो खत्म हो जाता है। ओके, सिमिलरली जो वर्णास थी या फिर जो रैंक्स हैं या फिर जो फैमिली होती है वो भी भूल जाती है हर पर्सन को जब जो है कोई एक बुद्धिज्म का फॉलोअर बन जाता है या फिर जो है वो मोंक बन के अपनी लाइफ को स्पेंड करता है तो, राइट, ऐसा जो है बुद्धिस्ट टेक्स्ट हमें बताता है। तो ये जो यहाँ पे आ, कुछ कास्टिज्म था या फिर अगर हम यहाँ पे बात करें कि एक थोड़ी सी डिफरेंसेस जो होते हैं हमारी सोसाइटी में वो किसी काम के भी नहीं है, सभी जो है सभी लोग जो हैं वो एक ही हैं। यहाँ पे यूनिटी से जो है हमें यहाँ पे रहना चाहिए, right. So with this we had completed the chapter number 7 also. So in our next video we will start the chapter number 8 and उस पे अब हम यहाँ पे बात करेंगे अशोका के बारे में, राइट right? अशोका जो कि सबसे माइटिएस्ट किंग थे एंड अशोका जो है एक तरह से मौर्यन एम्पायर से बिलोंग करते थे एंड किस तरह से ये जो मौर्यन एम्पायर है वो पूरा इतना बड़ा जो है वो एम्पायर फैल जाता है, even all over the India जो है इनका यहाँ पे रूल होता है, किस तरह से अपने रूल को वो एक्सपेंड करते हैं, इसके बारे में हम जो है अपने नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। सो, अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें and don't forget to subscribe my channel and don't forget to press the bell icon so that you can get the notification whenever I upload a new video. Right, thank you so much, have a nice day, bye bye.